हेलो एवरिवन मेरा नाम है केना और आपका स्वागत है मेरी चैनल केना कचर व्लोग्स में तो आज मैं एक अन्यकानी सुनाने जाने वाली हूँ जिसका नाम है मैनत का फल तो चलिए कहानी शुरू करते हैं एक गाव में दो मित्र नकुल और सोहन रहते थे नकुल बहुत धार्मिक था और भगवान को बहुत मानता था जबकि सोहन बहुत मैनती था एक बार दोनोंने मिलकर एक बीघा जमीन खरे दी जिससे वह बहुत फसल उगा कर अपना घर बनाना चाहते थे सोहन तो खेट में बहुत मैनत करता लेकिन नकुल कुछ काम नहीं करता बर्कि मंदिर में जाकर भगवान से अच्छी फसल के लिए प्रात्ना करता था इसी तरह समय बित्ता गया कुछ समय बाद खेत की फसल पकर तयार हो गई जिसको दोनोंने बाजार में ले जाकर बेच दिया और उनको अच्छा पैसा मिला घर आकर सोहन नकुल को कहा कि इस दन का ज्यादा हिस्सा मुझे मिलेगा क्योंकि मैंने खेत में ज्यादा मैनत की है यह बात सुनकर नकुल बोला नहीं दन का तुम से ज्यादा हिस्सा मुझे मिलना चाहिए क्योंकि मैंने भगवान से इसकी प्रात्मा की, तभी हमको अच्छी फसल हुई भगवान के बीना कुछ संभव नहीं है जब वह दोनों इस बात को आपस में नहीं सोल जा सके तो धन के बटवारे के लिए दोनों गाव के मुख्या के पास गई मुख्या ने दोनों की सारी बात सुनकर उन दोनों को एक एक बोरा चावल का दिया जिसमें कंकर मिले हुए थे मुख्या ने कहा कि कल सुबह तुम दोनों को इस में से चावल और कंकर अलग करके लाने है तब मैं निर्णय करूंगा कि इस धन का ज्यादा हिस्सा किसको मिलना चाहिए दोनों चावल की बोरी लेकर अपने घर चले गए सोहन ने राद भर जाक कर चावल और कंकर को अलग किया लेकिन नकुल चावल की बोरी को लेकर मंदिर में गया और भगवान से चावल में से कंकर अलग करने की प्रात्ना की अगले दिन सुबर सोहन जितने चावल और कंकर अलग कर सका उसको ले जाकर मुख्या के पास गया जिसे देखकर मुख्या खुश हुए नकुल वैसे की वैसे बोरी को लेकर जाकर मुख्या के पास गया कि मुझे भगवान पर पूरा भरुसा है कि सारे चावल साफ हो गए होंगे। जब बोरी को खोला गया तो चावल और कंकर वैसे के वैसे ही थे। जमिनदार ने नकुल को कहा कि भगवान तब ही सहायता करते हैं जब तुम मैनत करते हूँ। जमिनदार ने धन का ज्यादा हिस्सा सोहन को दिया। इसके बाद नकुल भी सोहन की तरख खेत में मैनत करने लगा और अपकी बार उनकी फसल पहले से भी अच्छी हुई। तो दोस्तो हमें इस कानी से क्या सिक मिलती है कि हमें भगवान से प्रातना तो करने ही चाहिए पर साथ में मैनत भी करने चाहिए। तो मिलते अगले वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई जैसे क्रिशना।